Social change tribal and nomad societies. जब से मिडीवल पीरियड के दौरान इंडिया में मिडीवल पीरियड जब आया, तब ऑलरेडी बहुत सारे पॉलिटिकल, सोशल, इकोनॉमिक डेवलपमेंट्स हो चुके थे। हिंदू सोसाइटी फर्दर डिवाइड हुई थी हमारी फोर वर्णास में, जो थे ब्राह्मण्स, क्षत्रियाज, वैश्याज एंड शूद्रास। जो वर्णास थे, वर्णास ऑफ द पीपल, इन लोगों ने डिक्टेट किए थे प्रोफेशन सबके। इन्होंने ही डिसाइड किया, जो फोर वर्णास हुए इन्होंने आपस में डिसाइड किया कि किसका क्या प्रोफेशन होगा और इसमें कभी कोई चेंज नहीं आएगा। इसी वजह से जो कास्ट सिस्टम था, जो क्लास सिस्टम था, वो बना और लोगों के बीच में डिफरेंसेस आने लग गए और लो का डिफरेंस आ गया, एक सोसाइटी वाली बात हो गई, सोसाइटी और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो गई, तो क्योंकि जो फोर वर्णास थे ये और फर्दर डिवाइड हो गए सब कास्ट में। तो ये चार तरीके की कास्ट थी बेसिकली, ब्राह्मण, क्षत्रियस, वैश्यास एंड शूद्रस। इनके भी आगे फर्दर डिविजन्स कर दिए गए, जिससे सोसाइटी और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होती चली गई। वर्णा सिस्टम के अलावा और भी बहुत सारी पैरेलल सोसाइटीज़ बनी जो इनके साथ साथ सोसाइटीज़ चली। उन सोसाइटीज़ ने ना ही कोई सोशल रूल्स फॉलो किए, ना ही कोई रीति रिवाज फॉलो किए जो ब्राह्मण्स ने डिसाइड किए थे, तो उन्होंने कुछ भी फॉलो नहीं किया और ये फर्दर डिवाइड भी नहीं हुई अनइक्वल क्लासेस में कि कोई हाई, कोई लो, कोई पुअर, कोई रिच, तो फर्दर डिवाइड भी नहीं हुई। इन सोसाइटीज़ को नाम दिया गया ट्राइब्स का। ट्राइब्स को जनरली हिंदी में हम आदिवासीज बोलते हैं। आदिवासीज इंडिया में बहुत पहले से रह रहे हैं, जब से आर्यंस आए थे इंडिया में उसके पहले से ही आदिवासीज हैं। Almost second millennium BC societies. Kinship bonds ने मेंबर्स को यूनाइट करके रखा था। ट्राइब में जितने भी मेंबर्स थे उनको यूनाइट करना था, यूनाइट करके रखा हुआ था किनशिप बॉन्ड्स में, मतलब जो ब्लड रिलेशनशिप होता है। और जो tribal के लोग थे वो बड़ी बड़ी फैमिलीज़ में रहते थे। क्लैंस मीन्स लार्ज फैमिलीज़, जिसको हेड करता था, जिसका चीफ होता था, tribal चीफ होता था। जैसे हमारे फैमिलीज़ में बड़े, जो सबसे घर के बड़े होते हैं उसको हम चीफ मानेंगे, करता मानेंगे, ऐसे ही ट्राइबल्स की फैमिलीज़ में उनका tribal चीफ होता था। हर ट्राइब के अपने रूल्स रेगुलेशंस होते थे, कुछ रीति रिवाज होते थे और हर मेंबर को कोई ना कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती थी, कोई टास्क दिया जाता था उनके कैलिबर और इंटरेस्ट के हिसाब से, कैसी उनकी क्षमता है उसके हिसाब से दिया जाता था। जो मेन ऑक्यूपेशंस हैं tribal पीपल के वो है hunting, food gathering, fishing, shifting cultivation. तो ये कुछ मेन ऑक्यूपेशंस हैं इनके। मोस्ट ऑफ द ट्राइब्स जो हैं वो पेस्टोरल नोमेड्स हैं, जो एक जगह से दूसरी जगह घूमते हैं शीप्स, कैटल्स को रेयर करवाने के लिए, और जो एक जगह से दूसरी जगह घूमते हैं पानी, शेल्टर, फूड, इन सब की सर्च में। ट्राइब्स में कोई भी कास्ट सिस्टम नहीं होता। इनके पास एक लैंड होती है, कैटल होती है, काफ़ी कलेक्टिवली कैटल होती है, मतलब बहुत सारी होती हैं, और ये अपनी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पे चीज़ें शेयर करते हैं। ऐसा नहीं इसने नहीं दिया उसने नहीं दिया, तो बस उनमें उनके बीच में आपस में शेयरिंग चलती है, सबके बीच में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग बहुत स्ट्रांग होती है। ये जो ट्राइब्स थे ये पॉप ये जाने जाते हैं अपनी इंटेलिजेंस और अपने एक्सपीरियंस के लिए कि ये बहुत इंटेलिजेंट होते हैं और इनको बहुत एक्सपीरियंस होता है जो उनके पास अवेलेबल रिसोर्सेज है, नेचुरल रिसोर्सेज जो अवेलेबल है उसको कैसे मैक्सिमम उसका यूज़ किया जाए, कैसे बेस्ट यूज़ किया जाए और कैसे उसको फ्यूचर रेफरेंस के लिए कंजर्व किया जाए। ये लोग सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर भी प्रैक्टिस करते हैं। सबसिस्टेंस सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर होता है जैसे उतना ही उगा, बोना जितना आपको रिक्वायर्ड है। तो उनकी फैमिली के लिए जितना पर्याप्त हो जाए खाना, वो उतना ही क्रॉप उगाते थे, उससे ज़्यादा नहीं उगाते थे। हिस्ट्री क्या है, हमें कैसे पता चलता है इनकी हिस्ट्री के बारे में? जनरली इनकी इनकी इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा तो नहीं है हम लोगों के पास। रीज़न्स क्या हैं उसके? एक तो ये रिमोट एरियाज़ में रहते हैं, यानी जहाँ पर इजीली हर चीज़ अवेलेबल नहीं होती, जैसे जंगल हो गए, पहाड़ हो गए, डिज़र्ट्स डेजर्ट्स हो गए, और फिर ये आउटसाइडर्स को भी अलाउ नहीं करते अपने एरिया में आने के लिए। आपने काफ़ी मूवीज़ में देखा होगा कोई आउटसाइडर आता है तो सारे आदिवासी उसको घेर ले घेर लेते हैं, झिंगा लाला झूम झूम करते हुए। वो अपनी फ्रीडम को मेंटेन करना चाहते हैं और वो अपने कल्चर को भी अलग रखते हैं पूरी दुनिया से। ये कभी भी लिखा हुआ रिकॉर्ड नहीं रखते अपने बारे में। वो चाहते हैं कि उनका जो कल्चर है, जो रिलीजन है, वो उनकी दूसरी जनरेशन फॉलो करे, पर वो ओरली सब कुछ सिखाते हैं, वो रिटन रिकॉर्ड्स रखने में बिलीव नहीं रखते। जो थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन हमें ट्राइब्स के बारे में वो है एंथ्रोपोलॉजिस्ट। एंथ्रोपोलॉजिस्ट वो हैं जो लोगों के बारे में पढ़ते हैं, उनकी सोसाइटी के बारे में, उनके कल्चर के बारे में जो पढ़ते हैं। तो उनके ही थ्रू हमें थोड़ी बहुत जो इन्फॉर्मेशन मिली है first hand information about them, वही सब है। डोमिनेंट ट्राइब्स, ऑलमोस्ट ट्राइब्स पूरे इंडिया में है, पर कुछ ऐसे डोमिनेंट ट्राइब्स हैं जिन्होंने बहुत ज़्यादा ज़मीन पे कब्ज़ा किया हुआ है, आप कह सकते हो वास्ट टेरेन्स इन the past, तो बहुत ज़्यादा ज़मीन पे कब्ज़ा किया हुआ है। गॉन्स गॉन्स सेंट्रल इंडिया के जंगलों में रहते हैं और ये कौन से स्टेट्स के जंगल्स हैं? एमपी, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा। तो यहाँ पर जो रहते हैं tribal पीपल जो रहते हैं उनको हम गॉन्स बोलते हैं। इनकी जो लैंड है जहाँ पर ये रह रहे हैं उसको वो गोंडवाना बोलते हैं, जिसका मतलब होता है कि ऐसी ऐसा एरिया जिनको गॉन्ड्स ने बसाया है, क्योंकि वो खुद गॉन्ड्स हैं और उनकी लैंग्वेज भी गोंडी होती है। गॉन्ड्स के चार सेपरेट किंगडम्स हैं as per history. About the economy, medieval period में जो गॉन्ड्स थे वो बहुत ज़्यादा रिच हो गए और पावरफुल हो गए। जिस रीजन में रहते थे वहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रीशियस मेटल्स थे, फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स थे, इन्होंने शिफ्टिंग कल्टीवेशन की और इनको काफ़ी स्किल्ड थे, काफ़ी महारत थी इनको in collecting honey, metal work करने में, कारपेंट्री करने में, एनिमल्स को मेंटेन करने में, एलिफेंट्स को ट्रेन करने में, उनको कैप्चर करने में, तो काफ़ी ज़्यादा स्किल्ड लोग थे ये। और पॉपुलेशन गॉन्स की काफ़ी अच्छी पॉपुलेशन थी जो फर्दर छोटे छोटे क्लैंस में डिवाइड हो गई, आप कहिए छोटी छोटी बड़ी फैमिलीज़ में डिवाइड हो गई। जहाँ इनका हेड होता था राजा। जो मोस्ट पावरफुल किंगडम गॉन्स की थी वो थी गढ़ कटंगा, जिसमें सेवेंटी थाउजेंड विलेजेस थे। तो सोचिए आप कितनी ह्यूज रही होगी। मोस्ट नोटेबल रूलर थी रानी दुर्गावती जिन्होंने अकबर से लड़ाई की थी, अकबर ने उनको चैलेंज किया था, उन्होंने कहा था अपनी एम्परर उनको सौंपने के लिए, पर उन्होंने उनकी एक्सेप्ट नहीं की और उनके साथ वो लड़ी। हालाँकि बाद में मराठा से वो लोग हार गए थे, पर she fought it very bravely. Religious कैसा था, उनका धर्म वगैरह कैसा था, ड्रेस कैसी थी, तो वो एक देवी की पूजा करते थे, गौंस देवी की पूजा करते थे जिसको बोलते थे बड़ादियो। और वो बन देवी की भी रिस्पेक्ट करते थे जो जंगलों की देवी मानी जाती थी। इनकी जितनी भी रिलीजियस प्रैक्टिसेस थी, उनके भजन, डांस, सॉन्ग्स, ये सब नेचर से रिलेटेड होते थे। उसके बाद जो गौन थे, इनका गारमेंट्स बताए गए हैं, ये एक कमर पे प्लेन लॉइन क्लॉथ्स बांधते थे और वुमेन साड़ीज़ पहनती थी। बोथ मैन एंड वुमेन को शौक था टैटूज पहनने का और सिल्वर ऑर्नामेंट्स पहनने का। ये ट्रूप सिंगिंग गाते थे, मतलब पूरे झुंड में इकट्ठे गाते थे, पूरे ग्रुप में गाते थे और डांसिंग करते थे। जो गौंड के लेजेंड्स होते थे, जो मैथोलॉजी होती थी और जो उनकी देवियाँ होती थी, उनसे रिलेटेड जो भी उनके भजन गाने वगैरह होते थे उसके ऊपर वो डांस करते थे। एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम कैसा था? एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम गौंड किंगडम का सेंट्रलाइज था, जैसे हमारे इंडिया का भी सेंट्रलाइज्ड है वैसे ही उसका भी सेंट्रलाइज था। उसके बाद किंगडम को फर्दर डिवाइड किया गया था, जिसको गढ़ बोलते थे। गढ़ को फर्दर सब डिवाइडेड किया गया था। हर यूनिट में 84 विलेजेस आते थे, जिसको चौरासी बोलते थे। चौरासी को इंग्लिश में 84 ही बोलते हैं। तो 84 विलेजेस की एक यूनिट बनाई जाती है। यूनिट्स मिलकर गढ़ बनाते थे और गढ़ मिलकर किंगडम बनाते थे। हर चौरासी को जो लुक आफ्टर करता था वो होता था Gond clan, by a particular Gond clan. और जो चौरासी था उनको फर्दर सब डिवाइडेड किया जाता था सेवन बरहौत्स में, जिसमें बारह विलेजेस आते थे। हर बरौत में बारह विलेज और टोटल सेवन बरौत हो गए, वो मिला के चौरासी। तो किंगडम डिवाइड हुई गढ़ में, गढ़ डिवाइड हुए चौरासी में, चौरासी डिवाइड हुए बढ़ौत में और बढ़ौत डिवाइड हुए ट्वेल्व विलेजेस में। अहम्स अहम्स कौन थे? अहम भी एक ट्राइब था जिन्होंने अपनी किंगडम बनाई असम में, ब्रह्मपुत्र वैली में, इंडिया में। अहम ओरिजिनेट हुए हमारे यूनान से, चाइनीज़ प्रोविंस ऑफ यूनान से ओरिजिनेट हुए। फिर वो इंडिया इंडो चाइना में आए, माइग्रेट होकर इंडो चाइना में आए और बर्मा, जिसको हम नॉर्दर्न म्यांमार में जो बर्मा है वहाँ पर रहने लगे। फिर उसके बाद वो दिफरी के आसपास वो लोग ब्रह्मपुत्र वैली में सेटल हो गए। इसने एक नई स्टेट बनाई। उन्होंने जो पावरफुल भुयंस थे वहाँ पर और दूसरी और भी ऐसी किंगडम्स थी काफ़ी पावरफुल थी, उन पे उन्होंने जीत हासिल की अहम ट्राइब्स ने और वहाँ पर उन्होंने अपनी नई स्टेट बनाई। तो जो ट्राइब्स के जो राजकुमार थे, तई प्रिंस थे, उनका नाम है फ्रॉम मांगमाऊ से सुकाफा सुकाफा थे वो, उन्होंने किंगडम इस्टेब्लिश की। अहम किंगडम को, अहम किंगडम को किंगडम ऑफ आसाम भी बोला जाता है बिकॉज़ वो आसाम में सेटल हुए थे ब्रह्मपुत्र वैली में। मुगल्स ने बार बार अटैक किया अहम किंगडम को, पर फिर भी वो काफ़ी मजबूत किंगडम थी जब तक ब्रिटिशर्स नहीं आए थे, जब तक ब्रिटिशर्स का राज नहीं हो, राज नहीं हुआ था। मुगल्स को बार बार उन्होंने हराया, अहम किंगडम ने बार बार उनको हराया।
बैटल ऑफ सरायघाट भी हुई, उसमें भी अहम्स जीते, उन्होंने मुगल्स को हराया।
उसको अगर तो उसके लिए कुछ उसने इजी बढ़िया कर लिया तो इसलिए नहीं बना वो।
और पावर ऑफ अहम इतनी हाई हो गई थी, इतनी स्ट्रांग हो गई थी, जब वहाँ पर किंग रुद्र सिंह का राज्य था, तब वो काफ़ी पावरफुल किंगडम थी।
वो ले लो पाँच सौ में साढ़े पाँच सौ पूरा दे दी।
अहम्स का एक यूनिक सिस्टम था लेबर का, जिसको पैक सिस्टम बोला जाता था।
सारी हो गई।
जितने भी बड़े मेल्स थे, एडल्ट मेल्स थे, एक्सेप्ट जो रॉयल्टी के बंदे थे, हाई प्रोफाइल लोग थे, प्रीस्ट थे, जैसे पंडित वगैरह, चर्च के जो प्रीस्ट होते हैं वो सब, या स्लेव्स, इन सबको छोड़कर बाकी सबको पैक्स बोला जाता था।
हाँ ये क्या है उसके अंदर ही करवा देना एडजस्ट। उसी के अंदर ही देख लेना एडजस्ट हो जाए तो उसके अंदर ही करवा देना ये
इन सबको पैक्स पैक्स को पैक्स को इन्वॉल्व किया जाता था आर्मी में, कि आर्मी में वो जाके सर्व करें वॉर के टाइम, क्योंकि कहीं ना कहीं अहम किंगडम की कोई रेगुलर स्टैंडिंग नहीं थी आर्मी में, कोई रेगुलर आर्मी नहीं थी इन लोगों की, तो इसलिए एक चीज़ बना दी गई कि पैक्स को जाके आर्मी में सर्व करना है जब भी कोई लड़ाई छिड़े।
साढ़े छः सौ की पेटला होती है अस्सी नंबर का मान लो।
तो जब लड़ाई नहीं होती थी, जब कोई वॉर नहीं होती थी, तो पैक्स इन्वॉल्व थे दूसरी एक्टिविटीज़ में, जैसे डैम्स बिल्ड करना, इरिगेशन सिस्टम को इम्प्रूव करना, सोशल वर्क्स में इन्वॉल्व हो जाना। तो कहीं ना कहीं कुछ काफ़ी नए मेथड्स इन्होंने डेवलप किए राइस कल्टीवेशन के, चावल उगाने के मेथड्स। पैक्स को कुछ एरिया दिया जाता था, लैंड का एरिया दिया जाता था यूज़ करने के लिए, और पैक्स को ग्रुप किया गया अलग अलग यूनिट्स में, जिसको खेल्स बोला गया। किंग्स ने ही कॉइन्स को इंट्रोड्यूस किया और उन्होंने लैंड मेजरमेंट सिस्टम जो मुगल्स करते थे उसी से सिमिलर उन्होंने एक लैंड मेजरमेंट सिस्टम भी फॉलो किया। इसका जो रिलीजन था, जो धर्म था, तो पहले तो शुरू शुरू में जो उनकी गॉडेस थी, tribal गॉडेस थी, उसी को पूजते थे। पर धीरे धीरे जैसे ब्राह्मण्स के वो इन्फ्लुएंस में आए, उनके कांटेक्ट में आए, उनका ज़्यादा असर हुआ, तो इन्होंने हिंदुइज़्म भी एज देयर रिलीजन अडॉप्ट कर लिया। हालाँकि काफ़ी जो उनके जो खुद के जो ट्रेडिशनल बिलीफ्स थे अहम्स के, वो भी उन्होंने फॉलो किए, वो भी उनके साथ साथ उन्होंने हिंदुज़म भी अपनाया और अपने जो ट्रेडिशनल जो उनके पुराने रीति रिवाज थे वो भी अपनाए उन्होंने। फिर जैसे जैसे टाइम बीतता गया वैसे वैसे अहम किंगडम के अंदर भी, इनकी सोसाइटी के अंदर भी कास्ट बेस्ड सिस्टम सोसाइटी हो गई। पर काफ़ी लोग फिर भी इस कास्ट सिस्टम से दूर रहते थे। जैसे हिंदुइज़्म में कास्ट सिस्टम बहुत ज़्यादा देखा जाता है, ऑर्थोडॉक्स हिंदुइज़्म जो होते हैं, जो बिल्कुल कट्टर होते हैं, उसमें कास्ट सिस्टम बहुत ज़्यादा देखा जाता है। तो काफ़ी लोगों ने अपने आप को इस चीज़ से दूर रखा, पर काफ़ी हद तक ये सोसाइटी कास्ट बेस्ड सिस्टम में कन्वर्ट हो गई। सबसे ज़्यादा जो फेमस ट्रेडिशनल फोक डांस है असम का, दैट इज़ बिहू, वो काफ़ी पॉपुलर हो गया बिकॉज़ जो राजा था रुद्र सिंह, उसने बिहू के परफॉर्मेंस को परफॉर्मर्स को इनवाइट किया था अपने दरबार में परफॉर्म करने के लिए। उसके बाद इस फोक डांस को काफ़ी पॉपुलैरिटी मिली अहम्स के बीच में। उसने रंगोली बिहू में उसको इनवाइट किया था परफॉर्मर्स को।
ना नोमैड्स और ट्राइब्स रहते कैसे थे? जितने भी नोमैडिक पेस्टोरलिस्ट थे, पेस्टोरलिस्ट मतलब वो फार्मर्स जो भेड़ बकरी चराते हैं। पेस्टोरलिस्ट पेस्टोरलिस्ट जो थे मतलब ऐसे फार्मर्स जो खेती जो भेड़ बकरी वगैरह चराते हैं, वो काफ़ी लंबे लंबे डिस्टेंसेस ट्रैवल करते थे अपने एनिमल्स के साथ। वो कमाने के लिए जैसे वो किस चीज़ का बिज़नेस करते थे? वूल का, मिल्क का, डेयरी प्रोडक्ट्स का, जैसे घी, दही, दूध, ये सब चीज़ें, गेहूँ हो गया, कपड़े हो गए, बर्तन हो गए, और भी कुछ ऐसी चीज़ें थी जिनका वो बिज़नेस करते थे। और वो किसके साथ बिज़नेस करते थे? जो सेटल्ड फार्मर्स हैं, जो ऑलरेडी कहीं फिक्स जगह पर रह रहे हैं, जो परमानेंट फार्मर्स हैं जी, या जो आर्टिसंस हैं। और ये मैक्सिमम जो ट्राइब्स होते थे अपने एनिमल्स को सेल आउट कर देते थे, जैसे कैटल्स हो गई, हॉर्सेस हो गई, टू रिचर पीपल, जो अमीर होते थे, जिनके पास पैसा ज़्यादा होता था, तो उनको अच्छी कॉस्ट मिल जाया करती थी। सबसे अच्छे जो सबसे प्रोमिनेंट नोमेडिक ट्रेडर्स थे वो थे बंजाराज। ये अच्छे ट्रेडर्स हुए बंजाराज। बंजाराज नोमेडिक ट्रेडर्स थे जो अपने कारवां के साथ चलते थे, जिसमें वो अपना सामान लेकर कैरी करते थे। उनके कारवां को वो टांडा बोलते थे। वो क्या करते थे, वो गेहूँ, सब्जियाँ ये सब फार्मर्स से खरीदते थे, फिर आगे जो बड़े-बड़े शहरों के मार्केट्स हैं उनमें बेच दिया करते थे। तो दे वर लाइक बिजनेस मीडिएटर्स जैसे हो गए। तो सबसे फेमस जो सुल्तान थे दिल्ली के, अलाउद्दीन खिलजी, शहरों तक गेहूँ बेचते थे बंजारास की हेल्प से। तो बंजारास वो लाइक मीडिएटर्स की फार्मर्स से खरीदा और सिटीज़ में बेच दिया। सोसाइटी में कैसे चेंज आया विद द टाइम? जैसे जैसे सोशली और इकोनॉमिकली ये एक्सपैंड होने लगे तो इनमें बहुत सारी नई कास्ट भी बनी, नए हायरार्कीज भी बने, अपने आप डेवलप हो गए। जैसे हमारे भी देखो, जैसे कितनी सारी कास्ट बन जाती हैं आगे, किसी का कैसा ख़ानदान, किसी का कैसा ख़ानदान। तो बहुत सारे जो ट्राइब्स थे वो उन्होंने Hindu caste based system follow किया। अब इनको स्टेटस दिया गया, इनको बंजारास को स्टेटस दिया गया जाति का। बहुत छोटी छोटी जैसे कास्ट के अंदर सब डिविजन्स हो जाते हैं, तो कास्ट, सब कास्ट ये सब मर्ज्ड हो गई वर्णा के अंदर। वर्णा सिस्टम की बजाय जातिज बन गई सोसाइटी को ऑर्गेनाइज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल। फिर इलेवेंथ और ट्वेल्थ सेंचुरीज़ में राजपूत क्लैंस थे, वो बहुत पावरफुल हो गए। राजपूत बिलोंग टू क्षत्रिय वर्णा, क्षत्रिय जो हमने पढ़े चार वर्णाज होते हैं उसमें क्षत्रिय वर्णा में राजपूत आए। They originally belong from different ancestries such as Hunas, Chandelas, Chalukyas among others. Rajput थे वो इन इन अलग अलग जगहों को बिलोंग करते थे, इन इन अलग अलग एंसेस्ट्रीज को बिलोंग करते थे। कुछ राजपूत थे जो tribal फैमिली से भी थे, जैसे पूर्वज होते हैं या कुछ होते हैं तो वो tribal फैमिलीज से भी थे।
ब्राह्मण्स की हेल्प से काफ़ी ट्राइब्स कास्ट सिस्टम का हिस्सा भी बने। जो भी लीडिंग tribal फैमिलीज़ होती थी, यानी जो काफ़ी हाई लेवल पे जो tribal फैमिलीज़ होती थी, उसके मेंबर्स को रूलिंग क्लास में एंट्री मिलती थी, मतलब जो राज कर सकते थे, जो हाई पोस्ट दी जाती थी जैसे सोसाइटी में। रेस्ट ऑफ द मेजॉरिटी को लोअर जाति, कास्ट सिस्टम की लोअर जाति में रखा जाता था। Many dominant tribes of Punjab, Sindh and North West Frontier Province, उनको इस्लाम अडॉप्ट किया उन्होंने और उन्होंने कास्ट सिस्टम को कंटिन्यूसली रिजेक्ट किया, मतलब उन्होंने कास्ट सिस्टम को कभी भी फॉलो नहीं किया था।